अगर आपके फेस पे Acne, pimple लगातार निकलते जा रहे हैं और साथ में वाइट हेड और ब्लैक हेड की प्रॉब्लम बनी हुई है, आपने सारी चीज़ें ट्राई कर ली हैं, सारी कॉस्मेटिक ट्राई कर ली हैं, पर कोई फ़ायदा नहीं दिख रहा है, तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। हेलो एवरीवन, मैं Dr.Shalini Maurya एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Dr.Shalini Maurya. तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बात बताना चाहती हूँ, अगर आपको pimples, Acne लगातार निकल रहे हैं, आपने मेडिसिन भी लगा ली, सीरम्स भी लगा लिए, जेल्स भी ले ली और बहुत सारी चीज़ें ट्राई कर ली हैं, लेकिन फिर भी ठीक नहीं हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी में कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर है। मतलब ये pimple, Acne सिर्फ एक साइन या फिर एक सिम्टम्स हैं, ये बता रहे हैं आपको कि कहीं ना कहीं आपके अंदर के ऑर्गन या आपके सिस्टम में कुछ ना कुछ खराबी है, जिसकी वजह से आपको Acne और pimples की समस्या लगातार हो रही है। क्योंकि जो प्यूबर्टी के दौरान में Acne या pimple निकलते हैं वो दो चार निकलते हैं या फिर हल्के फुल्के निकल के थोड़े दिन बाद अपने आप ठीक हो जा रहे हैं। लेकिन अगर आपके pimples ठीक नहीं हो रहे हैं और लगातार निकलते जा रहे हैं, या फिर आपके pimples निकल रहे हैं, आपने कुछ अप्लाई किया, आप वो निकलना बंद हो गए, लेकिन थोड़े दिन बाद और ज़्यादा मात्रा में निकल रहे हैं, इसका मतलब है जैसे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम हो सकती है, आपको हार्मोनल डिसबैलेंस हो सकता है, जैसे कि पीसीओडी, पीसीओएस जैसी समस्या हो सकती है। क्योंकि ड्यूरिंग प्यूबर्टी अगर ये pimples, Acne निकल रहे हैं, इसका मतलब ये होता है कि आपके बॉडी में टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ रहा है, जिसकी वजह से आपके Acne और pimple निकलते हैं। ये एक नॉर्मल प्रोसेस है, ये लगभग हर दूसरे या तीसरे यंगस्टर्स में देखने को मिलता है। लेकिन अगर ये बहुत ज़्यादा मात्रा में निकल रहे हैं और ठीक नहीं हो रहे हैं, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं आपको कोई मेडिकल कंडीशंस है। शॉर्ट और सिंपल में बात करें, अगर आपको pimples लगातार निकल रहे हैं और ठीक नहीं हो रहे हैं, तो सबसे पहले आपको मेडिकल कंडीशन के बारे में पता होना चाहिए, आपको टेस्ट करवाने चाहिए अपने और देखना चाहिए आपको क्या दिक्कत है, उसके अकॉर्डिंग आप मेडिसिन लीजिए। क्योंकि जब तक कि आपका रूट कॉज ठीक नहीं होगा तब तक कि आपके pimples, Acne ठीक नहीं हो सकते। आप कुछ भी ट्राई कर लीजिए। आज मैं जो यहाँ बात करने वाली हूँ Acne, pimples या इन सब के मेडिसिन्स के बारे में, वो एक नॉर्मल मेडिसिन्स हैं। मतलब आपको अगर कोई मेडिकल कंडीशंस नहीं है, आप पूरी तरीके से ठीक है, लेकिन फिर भी आपको Acne और pimple की प्रॉब्लम हो रही है, वाइट हेड हो रहे हैं, ब्लैक हेड हो रहे हैं, ऐसी कोई समस्या हो रही है तो आज जो मैं मेडिसिन बताने वाली हूँ वो आपके लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। अगर हम acne और pimple के रूट कॉज की बात करें, अगर आपकी उम्र 16 से 35 साल के बीच में है या फिर 16 से 20 साल तक की भी है तो pimples निकलना एक कॉमन हो सकता है। मतलब कभी-कभी 2-4 निकलते हैं फिर ठीक हो जाते हैं, तो ये नॉर्मली देखने को मिलता है। सेकेंड कॉज हो सकता है आपका हार्मोनल डिसबैलेंस। अगर आपके बॉडी में टेस्टोस्टेरोन का लेवल बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ गया है, जिसकी वजह से आपको acne और pimple निकल रहे हैं, या फिर आपको पीसीओडी या पीसीओएस की समस्या है तो भी आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपके मेंसेस लेट हो सकते हैं, आपको पीरियड इरेगुलरिटी हो सकती है, आपके पीरियड्स डिले हो सकते हैं, आपको एबनॉर्मल फेशियल हेयर ग्रोथ हो सकता है, आपका वेट बढ़ सकता है। इसके साथ साथ आपके फेस पे बहुत ज़्यादा मात्रा में acne और pimple भी निकल सकते हैं। ये acne pimple इतने ज़िद्दी होते हैं, आप कुछ भी ट्राई कर लीजिए वो ठीक नहीं होने वाले हैं जब तक कि आपका रूट कॉज मतलब पीसीओडी या पीसीओएस पूरी तरीके से ठीक नहीं हो जाता है, तब तक आपके acne एंड pimples कभी नहीं जाएंगे। इस वजह से आप एक्सटर्नली जो भी चीज़ यूज़ कर रहे हैं उसको मत लगाएं। आप जितना भी एक्सटर्नली pimples या acne में यूज़ करेंगे वो उतना ही ज़्यादा उसको एग्रीवेट करेगा। थोड़े दिन के लिए हो सकता है कि ठीक हो जाए, सप्रेस हो जाए, लेकिन वो दोबारा से निकलेगा और बहुत ज़्यादा मात्रा में निकलेंगे। इसलिए आप acne एंड pimple का टेम्परेरी इलाज मत करिए, आप अपने पीसीओडी का Treatment करिए, उससे आपके acne और pimples की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। सेकेंडली कॉज हो सकता है जेनेटिकली। अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में आपके मम्मी पापा को बहुत ज़्यादा acne या pimples की दिक्कत थी तो हो सकता है कि आपको भी हो। थर्ड कॉज हो सकता है मोस्टली फीमेल्स में उनके प्यूबर्टी के टाइम पे, जब उनके पीरियड्स स्टार्ट होते हैं, मतलब मेनार्की के टाइम पे, अगर आपके पीरियड्स स्टार्ट हो रहे हैं और उसी दौरान आपको लग रहा है कि आपके फेस पे acne और pimple निकल रहे हैं, तो ये बहुत ही नॉर्मल समस्या है। इसके लिए आप बिल्कुल परेशान मत होइए, ये कुछ दिन हो सकता है फिर अपने आप से ठीक हो जाएगा। अगर इसके बाद भी ठीक नहीं हो रहा है और आपको किसी भी तरीके की कोई भी मेडिकल कंडीशन नहीं है तो आज मैं जो मेडिसिन बताऊंगी आप उसे यूज़ करें, ये पूरी तरीके से ठीक हो जाएंगे। फोर्थ कॉज हो सकता है आपकी ऑयली स्किन। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, बहुत ज़्यादा ऑयल सिक्रेट कर रही है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा acne और pimples हो सकते हैं, या फिर आप बहुत ज़्यादा कॉस्मेटिक या फिर मेकअप का यूज़ करती हैं, ये भी बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है कि आपके acne और pimples निकल रहे हैं और ठीक नहीं हो रहे। आज मैं जो मेडिसिन बताने वाली हूँ वो मेल और फीमेल दोनों के लिए है। अगर आपके अंदर कोई भी मेडिकल कंडीशन नहीं है, जैसे कि पीसीओडी या पीसीओएस जैसी, तो आप ये मेडिसिन ज़रूर यूज़ करें, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। हमारी मेडिसिन का नाम है पिम्पलेक्स मेडिसिन। जैसे कि नाम से ही रिप्रेजेंट हो रहा है, ये pimples और Acne के लिए बहुत ही बेस्ट मेडिसिन है। ये एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है, मतलब ये बहुत सारे मेडिसिन से मिलकर बनी हुई मेडिसिन है। अगर इनके इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसमें arsenic iode, nux vomica, berberis aquifolium और एकाइनिशिया और एस्टेरिसस जैसी बेस्ट मेडिसिन है। ये सारी की सारी मेडिसिन्स आपके Acne और pimples को ख़त्म करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन। प्यूबर्टी के टाइम में होने वाले जो Acne pimples होते हैं ये इनको पूरी तरीके से ख़त्म करते हैं। साथ साथ अगर आपको कोई स्किन से एलर्जी है या फिर पॉल्यूशन की वजह से Acne pimple हो रहे हैं, ऑयली फेस की वजह से जो Acne pimple हो रहे हैं, ये पूरी तरीके से ठीक करेगा। आपके pimples एक के बाद एक निकल रहे हैं, ठीक होने का नाम नहीं ले रहे हैं, आप ये मेडिसिन ट्राई करिए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर हम पिम्पलेक्स मेडिसिन के डोज की बात करें तो आपको पिम्पलेक्स मेडिसिन की दो दो टैबलेट्स दिन में चार बार लेनी है। ये आप बिना पानी के ले सकते हैं। इसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है कि आपका वाटर इनटेक अच्छा होना चाहिए। लगभग दो से चार लीटर आपको पानी पीना है। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही अच्छी सी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much watching for this video.